आपने भारत में पल रहे अनेक मिनी पाकिस्तानों के नाम तो बहुत सुने होंगे, लेकिन आपको शायद ही पता हो कि भारत में एक mini Israel भी है। आज आपको इस mini Israel के बारे में अवश्य जानना चाहिए और इससे सीख लेनी चाहिए। मेवात, हरियाणा को मिनी पाकिस्तान कहा जाता है और इसकी तारीफ आप सबने सुनी भी होगी। लेकिन इसी मेवात क्षेत्र में एक गांव है जिसका नाम है उजीना। इसी उजीना को mini Israel भी कहा जाता है। दरअसल यह गांव चारों तरफ से ईमान वाले आतंकवादियों से घिरा हुआ है, ठीक वैसे ही जैसा कि इजराइल। यहां पर लगभग पंद्रह हजार की हिंदू आबादी है। यहां के लोग अच्छी तरह समझते हैं कि ईमान वालों के भाईचारे का मतलब क्या है, इसलिए इनके गांव में कोई ईमान वाला घर नहीं है और यहां पर सभी हिंदू हैं, हंड्रेड परसेंट हिंदू। हिंदू मतलब सिर्फ हिंदू। इनके अंदर कोई जातीयता का कीड़ा नहीं है। सन एक हजार नौ सौ सैंतालीस के बाद से ही लगभग ये लोग भाईचारे में कोई भरोसा नहीं रखते हैं। इस गांव में सेकुलर सुअरों को देखते ही मार दिया जाता है। कहते हैं कि सन एक हजार नौ सौ बानवे के दंगों के समय ईमान वाले आतंकवादियों ने उजीना गांव के एक हिंदू लड़के को उठा लिया था। उसके बाद वो लड़का कभी नहीं मिला, शायद उसे मार दिया गया। उसके बाद उजीना गांव के जवानों ने ऐसा तांडव मचाया कि अगले एक वर्ष के अंदर एक हजार से भी अधिक ईमान वाले सुअर लापता हो गए और उनका कभी कोई पता नहीं चला। उसके बाद ईमान वालों के दिल में उजीना का ऐसा खौफ बैठा कि आज के दिन अगर कोई ईमान वाला सुअर गलती से भी उजीना के किसी हिंदू से टकरा जाता है तो वह उसे देखकर फौरन अपना रास्ता बदल लेता है। मतलब उजीना की स्थिति भौगोलिक रूप से तो इजराइल जैसी है ही, उनकी युद्ध शैली भी एकदम इजराइल जैसी ही है। उजीना के मात्र पंद्रह हजार हिंदू संपूर्ण मेवात क्षेत्र के बीस लाख से भी अधिक ईमान वाले आतंकवादियों पर भारी पड़ जाते हैं। अब जरा सोचिए कि यदि भारत के 10 परसेंट हिंदू भी उजीना के पंद्रह हजार हिंदुओं की तरह हो जाएं तो भारत को गंदा करने वाले ईमान वाले आतंकवादियों का कैसा हश्र हो।